Hello everyone, आज करेंगे question 1 का fourth part 4u square plus 8u है Firstly, इसके zeros कैसे निकालने हमें कि 4u square plus 8u लिख लेते हैं इस मैंसे क्या common निकल सकता है, देखो 4u common निकल सकता है और क्या बचेगा आपके पास u plus 2 ठीके, तो ये दोनों आपके factors होगे this and this अब इनको equals to 0 करेगे तो 4u equals to 0 आजाएगा and u plus 2 equals to 0 आजाएगा यहां से आपकी u की value आजाएगी 0 और दूसरी u की value आजाएगी minus 2 अब ये दोनों आपके zeros निकल गए अब verify करने की बात आती है तो sum of zeros equal हो जाएगे equals to minus b upon a के अब देखो अब इसे आप कैसे लिख सकते हो 4u square plus 8u plus 0 क्योंकि constant है नी तो इसको 0 की तरह लिख सकते हो आप 0 की तरह ठीक है तो इसमें b कितना हो जाएगा coefficient of u वो क्या है 8 तो आप क्या लिखोगे minus of 8 और a क्या है यहाँ पर 4 तो इसको लिख लिया 4 हमने तो sum of zeros अगर आप करोगे तो 0 plus minus of 2 आजाएगा यहाँ से आएगा minus 2 और यहाँ से भी आजाएगा minus 2 हैंस यह verify हो गया second part में आते हैं यहाँ पर product of zeros करने हैं हमने ठीक है product of zeros करने है उसकी value क्या है बताओ c upon a c क्या होता है constant term देखो कितनी है constant term 0 है और यह क्या होता है coefficient of u square ठीक है वो है 4 हमारे पास तो product of zeros करेगे तो 0 कौन से थे 0 and minus 2 था income multiply कर दो multiply करने के बाद obviously 0 के साथ कोई चीज़ multiply करेगे वो 0 ही हो जाएगा hence left hand side equals to right hand side यह भी prove होगी हमारी ठीक है now second question fifth question करते है t square minus 15 देखो इसमें थोड़ी यह trick होती है जब भी दो वाली terms वाला expression होना उसमें कोई न कोई formula लग जाता है तो आपको यहां से थोड़ा hint मेल रहा होगा कि 15 को हम लख सकते है under root 15 और under root 15 ठीक है तो इसे t square minus under root 15 का square लख सकती हूँ मैं फिर यह formula कौन सा बना a square minus b square का आपको पता होगा formula क्या होता है a plus b and a minus b तो उसी तरह से इस वाली चीज़ को भी हम लख सकते है t minus under root 15 और t plus under root 15 फिर t की values t के जो zeros होगे वो कितने निकल जाएगे इनको जब equate करेगे 0 के तो हमारा यहाँ पर under root 15 निकल जाएगा और t का एक और 0 under root minus 15 निकल जाएगा यह तो उन्हों zeros आगे नाव इसको प्रूफ करने की बारी आती है firstly हम क्या प्रूफ करते है sum of zeros ठीक है sum of zeros sum of zeros हम प्रूफ करेगे जो की minus b upon a होगा तो minus b upon a के लिए firstly हमें इसको modified form में कैसे लिखेगे t square देखो t का कोई भी यहाँ पे नहीं है term तो उसको plus 0 t लिख सकते है ठीक है minus 15 इसको इस form में लिख सकते है now b क्या होता है coefficient of t ठीक है वो कितना आजाएगा 0 minus 0 कर देगे हम sum of zeros इन दोनों का sum कितना आजाएगा root 15 plus minus root 15 जो की 0 हो जाएगा obviously यहाँ पर भी 0 हो जाएगा hence proved secondly जो product है product of zeros क्या होता है equals to c upon a constant term क्या है इसमें minus 15 तो आप लिखोगे यहाँ पे minus 15 और a क्या है 1 है तो यहाँ पर भी 1 आजाएगा now product इन दोरों का multiply करेंगे तो आपके पास क्या value हो जाएगी under root 15 into minus of under root 15 यह कितनी के equal हो जाएगी 15 के ठीक है sorry minus भी है यहाँ पर minus 15 equals to minus 15 left hand or right hand side equal होगी hence यह प्रूव हो गया हमारे बस last question करते है last part करते है इस question का अब इसमें हम क्या करेंगे firstly वही factor form में 3x square अब इसको कैसे लख सकते है हम minus 4x ठीक है and plus 3x minus 4 लख सकते है ना क्योंकि इसको minus करने से वही बन रहा है minus x common कितना निकलेगा x common निकल जाएगा 3 minus 3x minus 4 बचे का अंदर plus 1 3x minus 4 देखो same same है ना यहां और यहां same same होने चाहिए अब 3x minus 4 common निकल जाएगा यहां यहां से और x plus 1 बच जाएगा now इसको 0 के equal करेगे तो x की value आजाएगी 4 upon 3 और x की value आजाएगी minus of 1 ठीक है अब हमने sum and product को verify करना है ठीक है तो क्या हो जाएगा वो sum of zeros equals to minus b upon a sum of zeros अगर इन दोनों को करेगे तो कितना आएगा 4 upon 3 minus 1 equals to minus of b b क्या है यहां पे देखो coefficient of x क्या है minus 1 तो minus of minus 1 upon a क्या हो गया a is 3 ठीक है a 3 हो जाएगा 3 इतना आगया और यहां पे अगर हम LCM इसका 3 निकाले 4 minus और यहां पे 3 आ जाएगा minus minus plus 1 upon 3 चीक है अब इसको minus करने के बाद आपका 1 upon 3 आगे यहां पर भी 1 upon 3 आगे तो left hand side equals to right hand side हो जाएगी अब इसका दूसरा part करेगे product बताओ जल्दी बताओ कैसे करेगे product को product में equals to c upon a होता है constant term क्या है इसमें देखो यहां पे minus 4 है तो constant term हम minus 4 लिखतेते हैं and a जो x square का coefficient है वो 3 है तो हम यहां पे upon में 3 लिख लेगे product अगर हम zeros का करे तो कितना आजाएगा वो 4 upon 3 into में minus of 1 hence minus 4 upon 3 आए left hand side में right hand side में minus 4 upon 3 आगे hence यह left hand side और right hand side हमारी prove हो गई thank you so much